नमस्कर दोस्तों स्वागत है आप सभी का ट्रीकी टेखनोलोजी यूटूब चैनल पे यह हमारे सामने काटेज है एक प्रिंटर का 88A दोस्तों जितना भी प्रिंटर का काटेज होता है लगभग ऐसा ही सेम होता है हम आपको इसमें बताएंगे कि कैसे हम लोग काटे इसको open करते हैं और उसके अंदर इस तरीके का जो भी पीन वगेरा लगा हुआ होता है उसको कैसे हम लोग निकालते हैं तो ये बारीकी से सिखेंगे इसके लिए आप लोग वीडियो में अंत तक बने रहिएगा वीडियो काफी अच्छा होने वला है तो देखें तो मैंने इस box को open कर दिया है open करने के बाद देख सकते हैं कि इसमें से ये निकाला है और ये भी निकाला है और plastic को भी मैंने फार दिया तब ध्याना है कि आपके लिए कुछ बनाना चाहिए तो मैं अब सुरू कर रहा हूँ देखें ये सबसे पहले इसको निकाल लीजे box को open करने के बाद जैसे कि आप यह आपके देख रहे हैं box को मैंने open किया और ये इसके अंदर से जो भी plastic बगएर है उसके अंदर डाल दिया अब क्या करना है सबसे पहले इस पीन को निकालना है पीन को निकालने के लिए पकरिए खीच दीजे ये निकल जाएगा फिर second इधर से निकाल लिए और ये खीच दीजे निकल जाएगा फिर यहाँ पर देखें एक cheap के पास एक पीन होता है ठीक है यह जो पीन देख रहे हैं यह चीप के लिए होता है ताकि प्रोटेक्टिव इससे आपको पता चल रहा है कि यह जो काटेज है बिल्कुल न्यू है यह हमेशा चेक करना है जिससे कि आपको पता चले कि यह काटेज न्यू है ठीक है इसके बाद सेकेंड में क्या करना ह कि देखिए इस तरीके का एक और पी में इंपोर्टेंट यहां पर दिया हुआ होता है जिसके अंदर से प्लास्टिक लॉक होता है जो कि यह बताता है कि अभी तक की स्कार्टेज का इस्तेमाल नहीं किया गया है तो इसको खीचने के लिए बस खीचना है देखिए यहां पर लेकिन चुकि एक मोबाइल से हम होल्ड किये हुए है तो इसमें थोरा सा हम आपको दिखाते हैं कि किस तरीके से खीचेंगे इसको देखिए यहां पर इस तरीके सपकरने के बाद यहां से इसको लीजिया जोर से खीचना है कि इतना लंबा जो है एक प्लास्टिक का वायर निकलेगा ठीक है जो कि आपको इस तरीके का दिखेगा देखिए यहां पर यह लोग है जिससे यह पता चल रहा है कि यह जो काटेज है बिल्कुल न्यू है और देख सकते हैं आपको यहां पर सामने से भी नजर आ रहा है बिल्कुल न्यू काटेज है और इस तरीके से हम लो P11008 इसके अंदर नहीं है काटेज और यह हमारा काटेज इसको अब असानी से लगा सकते हैं क्योंकि अगर पिन रहेगा या जो भी लॉक वगएरा इसका देख रहे थे अगर वो लॉक रहता तो यह जो है नहीं लगता अब इसको हम लॉक कर दियें अब यहां से ओन करेंगे और करने के बाद हम प्रिंट देना शुरू कर सकते हैं तो दोस्तों यह था कि कैसे हम लोग किसी भी प्रिंटर के काटेज को ओपन करते हैं उसके बारे में वीडियो था वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेर कीजे और कोई सवाल हो तो कॉमेंट कीजे नमस्कार बहुत को तेन लेबाद